नमस्कार, मेरा नाम है आदित्य मिश्रा। ये आधुनिक भारत का इतिहास वीडियो लेक्चर नंबर वन होने जा रहा है, तो आप सभी का स्वागत है। पहले हम देखेंगे आधुनिक भारत का इतिहास। वैसे तो यूरोपियन कंपनी के आगमन से शुरू होता है, लेकिन उसके साथ कुछ ऐसी चीज़ें भी हुई हैं जिसके कारण भारत में ये यूरोपियन कंपनी आई हैं या यूरोप के वासी आए हैं। एक सीक्वेंस देख लेते हैं तो सबसे पहले भारत में आए हैं पुर्तगाली। चौदह में सबसे पहले पुर्तगाली नाविक वास्को डिगामा भारत में आए थे। तो सबसे पहले पुर्तगाली, फिर आए हैं डच, ये 1605 में, लगभग 100 साल पहले, मतलब लगभग डच के आने से 100 साल पहले पुर्तगाली आए हैं और एकमात्र छत्र छाया भारत पे पुर्तगालियों का ही रहा है। उसके बाद आए हैं अंग्रेज 1608 में, और फिर अंग्रेज पूरी तरह से भारत पर 1608 के बाद अकेला राज अंग्रेजों ने किया है। फिर डेनिश 1620 में और अंत में फ्रांसीसी। फ्रांसीसी सबसे अंत में सोलह में आएंगे और सबसे पहले चले भी जाएंगे। तो बात करते हैं, लेकिन ये लोग जो आए हैं उनमें सबसे पहले ये सीक्वेंस बदल जाएगा। जैसे अंग्रेज आए हैं तीसरे नंबर पर, पर अंग्रेज़ों ने अपनी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को पहले ही स्थापित कर लिया है, वो भी क्या कहते हैं ब्रिटेन में ही, ब्रिटेन में ही महारानी एलिजाबेथ के परमिशन से कंपनी स्थापित कर ली है। अच्छा, यहाँ पर 1608 लिखा है, कई जगह 1602 लिखा होता है, कई जगह थोड़ा बहुत इसमें सीक्वेंस है, बट ये याद रखिए आगमन के टर्म में अंग्रेज तीसरे नंबर पे आए हैं, लेकिन कंपनी का स्थापना 1600 में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के नाम से महारानी एलिजाबेथ के परमिशन से हो गया है। और अगर कंपनी की बात करेंगे तो पुर्तगालियों ने अपनी कंपनी एस्तादो दा इंडिया के नाम से चौदह में स्थापित की, ब्रिटिश ने ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के नाम से 1600 में स्थापित की, और डच ने वरिंगदे अस्तो इंडिसे कंपनी के नाम से 1602 में अपनी कंपनी भारत में स्थापित की, डेनिश ने 1616 में अपनी कंपनी भारत में स्थापित की, और इसी तरह फ्रांसीसी ने सबसे अंत में सोलह में कंपनी देश इंदिस ओरिएंटलिस नाम से भारत में कंपनी स्थापित की। इन सब का नाम नहीं याद होता है तो कोई बात नहीं, ये दो चीज़ आप याद रखिए, चौदह में पुर्तगाली और डच 1605 में, अंग्रेज 1608 में, और उसके बाद एस्तादो दा इंडिया नाम से पुर्तगाली कंपनी भारत में स्थापित हुई और East India Company British East India Company के नाम से भारत में 1600 में ब्रिटिश कंपनी स्थापित हुई। बात करेंगे इनके आने का कारण क्या था। कई कारण होंगे, उनमें से मुख्य कारण एक ये है कि मसाला व्यापार, भारत में मसालों का बहुत अच्छा बिजनेस था और उस समय यूरोप में बहुत ज़्यादा ठंडी पड़ती थी, लगभग साल के आठ से नौ महीने इतना ज़्यादा ठंडी पड़ता था कि कोई भी वहाँ पर अनाज वगैरह उगता नहीं था।
तो उसके चक्कर में वहाँ पर लोग मांस का ज़्यादा जो है सेवन करते थे, मांस का सेवन वहाँ ज़्यादा होता था। अब जहाँ पर मांस का सेवन हो रहा है तो आप ये समझिए कि वहाँ पर मसालों की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि मांस में मसाले पड़ते हैं तभी स्वादिष्ट बनेगा। और ज़्यादा समय तक उसको रखने के लिए, जैसे दो दिन बाद अगर आप खाएँगे मसाले को, आ, मांस को, तो बिना मसाले के खाएँगे स्वाद बहुत गंदा लगेगा। तो उसको प्रिजर्व करने के लिए भी मसालों का प्रयोग किया जाता था। और साथ में वहाँ तो ठंडा मौसम था तो फ्रिज की बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती थी, ठंडी में बाहर कहीं बर्फ़ में दबा देते थे, फिर भी मसालों में दबा के रखने से और ज़्यादा दिन तक सुरक्षित रहता था। और फिर डाल के उसको खाएँगे तो और मज़ा आएगा। तो बात करेंगे, एक तो कारण था मसाला व्यापार, दूसरा कारण था कि उस समय, अभी आगे आपको इतिहास बताएँगे कि तुर्की नाम का जो आज देश है वहाँ पर चौदह सौ तिरपन में उस्मानिया साम्राज्य ने अपना अधिकार कर लिया था। और जो भारत की तरफ से ज़मीनी रास्ता हुआ करता था, जहाँ से पहले ज़मीनी रास्ते से व्यापार होता था ब्रिटेन वगैरह से, वो रास्ते पर इन लोगों ने प्रतिबंध लगा दिया था, लूट मार कर लेते थे, इसलिए जो है खोजा जाने लगा। इसके बारे में अभी पूरा मैं इतिहास बताऊंगा। अब बात करेंगे, एक और कारण था, एक तो कारण था चौदह सौ तिरपन में उस्मानियों का तुर्की पर अधिकार, और दूसरा कारण था यूरोप में पुनर्जागरण। पुनर्जागरण का क्या मतलब है? नई नई चीज़ों का आविष्कार होने लगा था, धार्मिक सुधार होने लगा था, यानी वहाँ पर भेदभाव, जाति पाति ये सब चीज़ का लगभग सुधार होने लगा था अंत होके, और मानवतावाद का जन्म हुआ था। इसीलिए लोगों ने वहाँ के समुद्री मार्ग की खोज शुरू की, ज़मीनी मार्ग की अपेक्षा, क्योंकि ज़मीनी मार्ग में कई ऐसे अराजक तत्व हुआ करते थे जो लूट मार कर लेते थे और बहुत ज़्यादा महंगा भी पड़ता था, क्योंकि ज़मीनी रास्ते से जितने राजाओं के क्षेत्र से होके जाओ वहाँ पर टैक्स वगैरह दो। तो सबसे पहले क्या हुआ, देखिए पुर्तगाली के ही एक व्यक्ति थे जिनका नाम था कैब्रल, उन्होंने ब्राज़ील की खोज की। कब की इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन ये इंपॉर्टेंट है कि चौदह सौ बानवे में अमेरिका के समुद्री रास्ते की खोज हुई है। ये स्पेन के एक नाविक हैं जिनका नाम कोलंबस, उन्होंने की है। और ये भी एक्चुअली ये स्पेन के नाविक कोलंबस आए थे भारत की ही खोज करने, लेकिन गलती से इन्होंने चौदह सौ बानवे में अमेरिका की खोज कर दी। एक व्यक्ति हैं वास्को डी गामा, पुर्तगाल के हैं, और ये चौदह सौ अंठानवे में भारत की खोज कर लेते हैं। बहुत लंबी कहानी है, बताएंगे। और फिर एक नाम ये भी याद कर लीजिए कि ब्रिटेन के एक नाविक कुक, जिन्होंने ऑस्ट्रेलिया की खोज की। इसी तरह न्यूजीलैंड, जिसको तस्मानिया जो है हॉलैंड के एक व्यक्ति हैं तस्मान, उन्होंने खोज की। और एक और देश तस्मानिया, इसलिए तस्मानिया का नाम तस्मान पे ही पड़ गया है। तो ये इतनी बातें हैं। अब देखिए अगली बात करेंगे कि ये लोग जो आए, फ्रांस, ब्रिटिश, डच, इन लोगों ने क्या किया। तो सबसे पहले पुर्तगाली नाविक आया, और पुर्तगाली नाविक ये आए कहाँ पर हैं? पुर्तगाली नाविक आए हैं यहाँ पर, देखिए गोवा है। एक चीज़ ये भी याद रखिएगा कि सबसे पहले गोवा पे अधिकार करने वाला है पुर्तगाल, और सबसे अंत में गोवा को छोड़ने वाला भी पुर्तगाल। देखिए 1610 में पूरी तरह से पुर्तगाल पर जो है अधिकार कर लिया जाएगा, सॉरी गोवा पर पुर्तगालियों के द्वारा अधिकार कर लिया जाएगा। और सबसे अंत में सन उन्नीस सौ इकसठ बासठ में, इकसठ में समझ लीजिए, जो है गोवा को छोड़ेंगे, यानी भारत के आज़ाद होने के बाद भी। तो पहला ब्रिटिश या फिर पहला यूरोपियन जिसने भारत पर अधिकार किया वो भी कहाँ पर, गोवा पे, और सबसे अंत में छोड़ा पुर्तगालियों ने ही गोवा को। ठीक, ये दो डेट याद रखिएगा। और इन्होंने क्या किया, पुर्तगाली आए चौदह सौ अंठानवे में, इन्होंने अपनी पहली जो फैक्ट्री खोली, फैक्ट्री या समझ लीजिए पहला अपना सेंटर, वो 1503 में। अब सोचिए कई साल बाद, लगभग आए चौदह सौ अंठानवे में, चार पाँच साल बाद कोचीन केरल में इन्होंने पहली फैक्ट्री खोली। ये देखिए यहाँ पर कोचीन में। दूसरे नंबर पे आते हैं डच। डच आए और उन्होंने 1605 में अपनी पहली फैक्ट्री खोली और कहाँ पर खोली, मसूलीपट्टनम। मसूलीपट्टनम देखिए यहाँ पर आंध्र प्रदेश में है। आज के समय में यहाँ पर आंध्र प्रदेश है, इधर साइड तेलंगाना है। तेलंगाना नवीनतम राज्य है। कुछ चीज़ें मैं आप लोग को बता दूंगा, जैसे तेलंगाना नवीनतम राज्य है जिसकी स्थापना 2 जून सन 2014 को हुई है। ठीक है, नवीनतम राज्य। तो दूसरे नंबर पे डच आए, 1605 में आए और 1605 में इन्होंने मसूलीपट्टनम जो आंध्र प्रदेश में है वहाँ पर अपनी पहली फैक्ट्री खोली। ठीक, उसके बाद तीसरे नंबर पे अंग्रेज आए। अंग्रेज बहुत चालाक थे, वो वहीं पर फैक्ट्री खोले जहाँ पहले से बिजनेस चल रहा था। तो इन्होंने 1611 में पहली फैक्ट्री अपनी मसूलीपट्टनम आंध्र प्रदेश में ही खोली। चौथे नंबर पे आए डेनिस। डेनिस कहाँ के निवासी हैं, नीदरलैंड के हैं, और इन्होंने अपना पहला फैक्ट्री जो है ये कहाँ खोला, ये देखिए, ये भी इधर साइड तमिलनाडु पड़ेगा, यहाँ पर केरल पड़ेगा। तो केरल और तमिलनाडु के बीच में इधर तमिलनाडु साइड में तरंगबार में खोला। ठीक है, 1620 में। और पाँचवें नंबर पे सबसे अंत में आते हैं फ्रांसीसी, और फ्रांसीसी सूरत में सन सोलह सौ अड़सठ में अपनी पहली फैक्ट्री फैक्ट्री खोलते हैं। ये सूरत गुजरात का हिस्सा है, यहाँ पर खोलते हैं। और यहीं पर बाद में अंग्रेज भी आ जाएंगे। अंग्रेज फिर देखिए क्या करेंगे, हर जगह जहाँ जहाँ पर कोई और बिजनेसमैन है वहाँ पर अंग्रेज जरूर कूदेंगे। तो ये कहानी चलेगी। अब आगे देखते हैं मुख्य कारण। देखिए अब मैं आपको बताता हूँ, हालांकि यहाँ पर नक्शा नहीं है, लेकिन यहाँ पर समझ लीजिए सन चौदह सौ तिरपन की बात है। चौदह सौ तिरपन और चौदह सौ तिरपन में यहाँ पर उस्मानियों ने अपना साम्राज्य स्थापित कर लिया। उस्मानियों ने, उसके कारण जो भारत पहले इस तरह से समुद्री रास्ते होते होते यहाँ से, यहाँ से सॉरी ज़मीनी रास्ते होते होते यहाँ से बिजनेस करता था पूरे यूरोप में, वो रास्ता ठप हो गया। क्यों ठप हो गया? क्योंकि बीच में लूट मार और टैक्स वगैरह बहुत ज़्यादा लग जाएगा। फिर यहाँ से एक स्पेन जगह है, स्पेन देश है, वहाँ से एक लोग निकले और वो सोचे कि भारत की खोज करेंगे, लेकिन गलती से इधर पहुँच गए और उन्होंने चौदह सौ बानवे में अमेरिका की खोज कर दी, अमेरिका की। लेकिन अमेरिका तो भारत था नहीं, क्योंकि अमेरिका भी वही ठंडा जगह है। उसके बाद फिर से एक लोग निकले पुर्तगाल से, और पुर्तगाल से निकले वास्को डी गामा, और ये इस तरह से घूमते घूमते फिर इधर से रास्ते से घूमते घूमते यहाँ पर आए, चारों तरफ मतलब कई बार आए गए आए गए। पहले खोजा केप ऑफ गुड होप करके एक जगह है, हालांकि केप ऑफ गुड होप किसी और ने खोजा है, और केप ऑफ गुड होप के रास्ते फिर धीरे धीरे पहुँचते पहुँचते ये मेडागास्कर है, यहीं से पहुँचे कहाँ पर? कोचीन, कालीकट, जिसे कोझिकोड बोला जाता है। तो भारत की रास्ते की खोज पुर्तगाली नाविक, पुर्तगाली नाविक जिनका नाम था वास्को डी गामा, ठीक है, वास्को डी गामा, और इन्होंने चौदह सौ अंठानवे में, चौदह सौ अंठानवे में भारत की खोज कर दी, भारत के समुद्री रास्ते की, ठीक है, भारत की खोज नहीं कहेंगे, भारत तो पहले से ही था, ठीक। तो ये कहानी एक हो गया। तो पहला कारण था क्योंकि मसाले का व्यापार करना था, इसलिए लोगों ने समुद्री रास्ते खोजे। ऊपर से व्यापार में बाधा हो गया था क्योंकि चौदह सौ तिरपन में उस्मानियों ने जो है तुर्की पर अपना साम्राज्य स्थापित कर लिया था, ठीक है। आज के समय में यही देखिए इटली वगैरह है, यहीं पे रोम, इटली की राजधानी रोम है, ये पूरा पहले रोम कहलाता था। बहुत लंबा कहानी है लेकिन उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है वन डे एग्जाम के लिए। तो बात करेंगे कि क्या-क्या हुआ था। अब देखिए, एक व्यक्ति थे जिन्हें कहा जाता था नेविगेटर, ठीक है। तो पुर्तगाली कैसे आए थे समझिएगा। यूरोप में पुनर्जागरण हो गया था। पुनर्जागरण का मतलब है कि लोग अब वैज्ञानिक सिद्धांतों के हिसाब से चलते थे। ऐसा नहीं है कि जो भी संत महात्मा या पुराने जो लोग स्पिरिचुअल लीडर कह दिए उसी को मान जाएँगे। तो एक पुर्तगाल के राजकुमार थे हेनरी द नेविगेटर. उनका नाम एक्चुअली हेनरी था और उनको नेविगेटर इसलिए कहा जाता था क्योंकि समुद्री रास्ते के खोज करने में बड़े ज़्यादा ये रुचि दिखाते थे। तो सबसे पहले हेनरी द नेविगेटर इन्होंने प्रयास किया 20 मई चौदह सौ अंठानवे को। वैसे तो प्रयास पहले भी किया है चौदह सौ सत्तासी को बार्थोलोम्यू डिवाइस के साथ, वही मैं बता रहा था जिन्होंने केप ऑफ गुड होप की खोज की। अभी भी मैंने बताया था ना कि इधर जो अफ्रीका है, अफ्रीका के आपको यहाँ पर दिखाया था केप ऑफ गुड होप था, जिसके रास्ते से फिर भारत यहाँ पहुँचे थे। तो केप ऑफ गुड होप की खोज बार्थोलोमियो डियास ने चौदह सौ सत्तासी में कर दी और फिर उसी के सहायता से वहीं पर पहुँच के 20 मई चौदह सौ अंठानवे को द्वितीय प्रयास में Vasco da Gama, Vasco da Gama Cape of Good Hope होते हुए कालीकट भारत पहुँचे। और किसकी सहायता से? तो पुर्तगाल के एक राजकुमार थे जिनका नाम था हेनरी, और इन्हें हेनरी द नेविगेटर का उपाधि इसलिए दिया जाता है क्योंकि ये कई मामलों में समुद्री रास्ते की खोज के लिए बहुत ज़्यादा रुचि दिखाया करते थे। अब वहाँ पर पहुँचे तो वहाँ पर एक राजा थे। कहाँ पर? जब भारत पहुँचे तो भारत में एक राजा थे जैमोरिन। जैमोरिन ने इनका स्वागत किया और स्वागत में इतना ज़्यादा मसाला दे के भेजा कि जब ये वापस गए तो वहाँ पर साठ गुना लाभ कमाए, ठीक है, साठ गुना लाभ कमाए। और ये जो लाभ था यही अन्य लोगों को भारत पे जो है आकर्षित करता है। और इनकी सहायता किसने की थी? तो जब ये यहाँ पर पहुँचे थे केप ऑफ गुड होप, तो इधर ही साइड ऐसे मतलब इकट्ठे तो नहीं पहुँच गए होंगे क्योंकि सालों साल लगते हैं। तो वहीं पर एक गुजराती यात्री था जिसका नाम था अहमद इब्न मजीदी। मजीदी याद करिए, उन्होंने हेल्प की थी। बहुत इंपॉर्टेंट ये नहीं है लेकिन फिर भी याद कर लीजिए, क्या आप पूछ लिया जाए।
तो अब देखिए क्या हुआ है, पुर्तगाली का विस्तार हम देखते हैं। तो सबसे पहले जब चौदह सौ अंठानवे में, चौदह सौ अंठानवे में वास्को डी गामा भारत पहुँचते हैं तो वहीं पर एस्तादो द इंडिया नाम का एक कंपनी खोल देते हैं बिजनेस के उद्देश्य से। और पहली फैक्ट्री कहाँ खोलते हैं? कोचिन में, 1503 में। क्वेश्चन पूछा जा सकता है, अच्छा ये कहाँ पर है? तो मालाबार तट। मालाबार तट किसे कहते हैं? तो हमारा जो भारत का पश्चिमी तट है इसे मालाबार तट कहते हैं। इधर केरल की साइड को, केरल की साइड को मालाबार तट कहते हैं। ये भी पूछा जा सकता है भारत में सर्वाधिक जैव विविधता वाला स्थान कहाँ है? तो भारत का पश्चिमी तट जो है सर्वाधिक जैव विविधता वाला स्थान है। वही जहाँ गोवा है, गोवा की राजधानी पणजी, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है पणजी किस नदी के किनारे है? तो मांडवी नदी के किनारे। एक्स्ट्रा चीज़ें भी मैं बताता रहूँगा, ठीक है। तो कुल मिला के पहली फैक्ट्री केरल के कोचीन में जो है 1503 में खोल देते हैं वास्को डी गामा के नेतृत्व में। दूसरी फैक्ट्री खुलती है इनकी 1505 में कोन्नूर केरल में। कोन्नूर केरल में 1505 में दूसरी फैक्ट्री खुलती है। और पहला गवर्नर कौन बनता है? Francisco the Almeida. इसका नाम आप लोग फ्रांस से मत संदर्भित कर दीजिएगा, नहीं तो बहुत कंफ्यूज रहेंगे। तो पहला गवर्नर जो है पुर्तगालियों का वो भारत में फ्रांसिस्को द अल्मीडा बनता है। अब देखिए पुर्तगाल में शासक उस समय कौन है? तो पुर्तगाल में पहले शासक थे मैनुअल प्रथम, और फिर उसके बाद आए हेनरी द नेविगेटर, जिनका पूरा नाम है डॉन हेनरिक, ठीक है। उस समय देखिए भारत में क्या चल रहा है, तो भारत में तो हालांकि याद करिए 1526 में जो है, 1526 में मुग़ल सल्तनत शुरू होता है। अगर आप मध्यकालीन भारत पढ़े होंगे तो मुग़ल सल्तनत कैसे शुरू होता है, तो 1526 में बाबर आता है और बाबर जो है वो सिकंदर लोधी को हरा देता है। तो सिकंदर लोधी यानी आप समझिए 1526 यानी चौदह सौ अंठानवे से 1526 के बीच में भारत में दिल्ली में मुख्य रूप से लोधी वंश चल रहा है। और लोधी वंश में कौन है राजा? सिकंदर लोधी। उसी समय भारत पे जो है पहली बार कोई ब्रिटिश या सॉरी पहली बार कोई यूरोपियन आया है। तो यूरोपियन जब आया है तो दिल्ली सल्तनत चल रहा है, वहाँ पर सिकंदर लोधी का कार्यकाल चल रहा है। इसी समय दक्षिण भारत में विजयनगर साम्राज्य चल रहा है और विजयनगर साम्राज्य में सालुव वंश चल रहा है। सालुव वंश में किसका राज, राजा, वहाँ पर राजा कौन है? तो नरसिंह राव द्वितीय। और गुजरात में उस समय महमूद बेगड़ा का शासन चल रहा है। मतलब ये तीन इंपॉर्टेंट नाम है। अगला यहाँ पर बात रहेगा कि वास्को डी गामा जो भारत आया है वो कैसे कैसे आया है। तो पहले तो वास्को डी गामा भारत आए हैं, एक जहाज़ के द्वारा आए हैं। इस जहाज़ का नाम है साओ गैब्रियल, ठीक है। जिस जहाज़ के द्वारा आए हैं उस जहाज़ का नाम है साओ गैब्रियल। आज भी आप लोग देखोगे जैसे विक्रांत दे दिया जाता है पनडुब्बी को नाम भारत में, तो जितनी भी बड़ी बड़ी जहाज़ें होते हैं उनको एक नाम दे दिया जाता है। तो उसी तरह वास्को डी गामा के जहाज़ का नाम था साओ गैब्रियल। और पहले ये कहाँ पहुँचे थे? तो 20 मई चौदह सौ अंठानवे को, ये बार बार रिपीट हो रहा है, इसी बहाने आप लोग को याद हो जाएगा।
कि पहले जो है वास्को डिगामा कालीकट पहुँचे थे, जो कालीकट कहाँ पर है? मालाबार तट में है, अभी आपको मैंने बताया था। यहाँ दक्षिण भारत का जो केरल वाला तट है उसी को कालीकट वहाँ पर है। तो सबसे पहले 20 मई चौदह को भारत पहुँचते हैं और पहुँचने के लिए केप ऑफ गुड होते होप होते हुए आए हैं और यहाँ पर इनकी गुजराती नाविक ने थोड़ी सहायता भी की है। और कालीकट में एक शासक हैं जिनका नाम है जेमोरिन। जेमोरिन ने इनको मसाले इतने दिए कि साठ गुना लाभ हुआ, ठीक है, साठ गुना लाभ हुआ। अच्छा, गुजराती नाविक का नाम ये भी आप पढ़ लीजिए, अहमद इब्न मजीदी। तो गुजराती नाविक अहमद इब्न मजीदी ने, नाविक कह लीजिए, व्यापारी कह लीजिए, इन्होंने ही इनकी सहायता की भारत को खोजने में। देखिए, पहला तो था वास्को डिगामा का ये, दूसरा था कि अरब व्यापारियों का विरोध काफ़ी ज़्यादा हुआ वास्को डिगामा के आते ही, क्योंकि उस समय भारत का अरब से जो है व्यापार चलता था, अरब वाले सामान खरीद के ले जाते थे, अन्य जगह बेचते थे। अब डायरेक्ट जब वास्को डिगामा आ गया है, बिजनेस शुरू कर दिया है, तो वहाँ पे विरोध भी सामना करना पड़ा। काली मिर्च के व्यापार से इतना फायदा हुआ कि साठ गुना प्रॉफिट कमाया गया वास्को डिगामा के द्वारा। इसीलिए दोबारा 1502 में वास्को डिगामा फिर से भारत आता है और 1503 में वहाँ पर फैक्ट्री बना दी जाती है, ठीक है, किसके द्वारा? पुर्तगालियों के द्वारा। 1503 में पहली फैक्ट्री कोचीन में। 1524 में तीसरी बार वास्को डिगामा फिर से भारत आता है। इसके बीच में पुर्तगालियों का साम्राज्य शुरू हो गया है, लेकिन वास्को डिगामा का संदर्भ आप देख लीजिए, पहली बार आया चौदह सौ अंठानवे में, दूसरी बार 1502 में, फिर 1524 में तीसरी बार आया है। और 1524 में ही दिसंबर के महीने में केरल कोचीन में इनकी मृत्यु हो जाती है। तो यहाँ से वास्को डिगामा का चैप्टर जो है ख़त्म हो जाता है। अब पुर्तगाली जब आ गए हैं तो वहाँ पर धीरे धीरे गवर्नर का भी मतलब समझ लीजिए फैक्ट्री बन गई है, तो शासन शुरू हो गया, छोटे मोटे वहाँ पर पद शुरू हो गए। तो पहला गवर्नर बनता है फ्रांसिस्को द अल्मीडा, बहुत इंपॉर्टेंट नाम है। ये पहला जो है पुर्तगाली गवर्नर बन के आता है और ये कब? 1505 में आया है भारत। और इसे जो है शांत जल की नीति अपनाई है, नीले जल की नीति जिसे कहते हैं। अच्छा, अब इसका क्या मतलब है, ब्लू वाटर पॉलिसी का क्या मतलब है? जो हमारा हिंद महासागर है, जैसे भारत है तो भारत के नीचे ये पूरा हिंद महासागर है, तो हिंद महासागर में इसने क्या कर दिया है कि एक तरह से अपने नाविक लोग को लगा दिया है और कोई भी बिजनेस करेगा तो यहाँ पर उसको टैक्स देना है। तो कुल मिला के ब्लू वाटर पॉलिसी चलाने वाला कौन व्यक्ति है? पहला पुर्तगाल का गवर्नर जिसका नाम है फ्रांसिस्को द अल्मीडा। दूसरा आता है अल्फांसो द अल्बुकर्क। दूसरा अल्फांसो द अल्बुकर्क, ये भारत में पुर्तगाली शक्ति का वास्तविक संस्थापक माना जाता है, क्योंकि इसके आने पर इसने क्या किया, बिजनेस के साथ साथ राजनीतिक रूप से थोड़ा एक्टिव हो गया।
और ये पुर्तगाली शक्ति का जो है साम्राज्य का समझ लीजिए विस्तार करने पर आया। इसने क्या किया, पहला तो हारमुज पर अपना जो है अधिकार स्थापित किया 1515 में, मलक्का पे 1511 में और गोवा पे 1510 में। यही गोवा जो है भारत का पहला जगह होगा जहाँ पर किसी यूरोपियन के द्वारा अपना अधिकार स्थापित किया गया। और सबसे अंत में सन 1961 में भारत के आज़ाद होने के भी कितने साल बाद गोवा को आज़ाद किया जाएगा। और यहाँ पर कौन है, गोवा में 1510 में इस समय, इस समय यूसुफ आदिल शाह, ये बीजापुर के शासक हैं यूसुफ आदिल शाह, इनको हरा देता है कौन, अल्फांसो द अल्बुकर्क, और वहाँ पर अपने पूरी तरह से जो है साम्राज्य स्थापित कर लेता है। इसने अपने कोचीन को जो है समझ लीजिए राजधानी बनाया, ये केंद्र बनाया बनाया। और इसने अपने साम्राज्य के विस्तार के लिए भारत में कुछ चीज़ें की, जैसे भारतीय महिलाओं के साथ विवाह की नीति अपनाया। और इस विवाह की नीति में ये भी कहा किसी से विवाह करो, विधवा से विवाह करो। और कुल मिला के जो विवाह करने पर भारतीय महिलाएँ इन्हें जो है संतान जो भी उत्पन्न होंगी उत्पन्न होंगी वो पुर्तगाली समझ लीजिए, उनका मानना था कि पुर्तगाली जनसंख्या बढ़ेगी। दूसरा, इसने सती प्रथा पर रोक लगाने का प्रयास किया। कुल मिला के क्या किया कि जो विधवाएँ हो जाती थी उनसे कहा भैया शादी कर लो तो सती प्रथा अपने आप ही समाप्त हो जाएगी। इस समय सती प्रथा जो है चरम सीमा पे थी। तीसरा पुर्तगाली इंपॉर्टेंट गवर्नर होता है नीनो दा कुन्हा। नीनो दा कुन्हा के बारे में इंपॉर्टेंट बात है कि पहली चीज़, गोवा को इसने राजधानी बना दिया। वही गोवा जिसको 1510 में बीजापुर के शासक यूसुफ आदिल शाह से अल्फांसो द अल्बुकर्क ने जीता था, पुर्तगाली ने। तो नीनो दा कुन्हा तीसरा पुर्तगाली गवर्नर है, इंपॉर्टेंट है। इसने गोवा को राजधानी बनाया। कब बनाया? 1530 में। और हुगली और सेंट थॉमस में बस्ती बनाई, हुगली और सेंट थॉमस में, ठीक है। तीसरा काम किया था बेसिन व द्वीप पर अधिकार किया इसने, बेसिन और द्वीप पे। चौथा काम किया बहादुर शाह, यानी जो गुजरात का शासक था उस समय, उसकी मृत्यु का भी समझ लीजिए इसी पर आरोप जाता है और इसी के समय में समझ लीजिए मृत्यु हुआ, ऐसा कहा जाता है। इंपॉर्टेंट बात बस यही है कि गोवा को राजधानी पुर्तगालियों ने कब बनाया तो 1530 में, गोवा पे अधिकार कब किया तो 1510 में। सबसे पहले पुर्तगालियों ने फैक्ट्री कहाँ बनाया तो कोचीन में, और पहला गवर्नर कौन बना तो फ्रांसिस्को दा अल्मीरा। कब बना तो 1505 में। ब्लू वाटर पॉलिसी किसने अपनाया तो नीले जल की शांत नीति, सॉरी नीले जल की नीति या शांत नीति या ब्लू वाटर पॉलिसी जो है ये फ्रांसिस्को दा अल्मीरा ने बनाया। तीन गवर्नर बताया मैंने, Francisco da Almeida, Alfonso da Albuquerque और नीनो दा कुन्हा। अगला बात है कि पुर्तगालियों का क्या क्या योगदान रहा है? तो देखिए, पुर्तगाली जब भारत में आए तो उन्होंने कई, चूँकि यूरोप में पुनर्जागरण का चल रहा है, वैज्ञानिक नीति का विस्तार चल रहा है, जो धार्मिक चीज़ें हैं उसके साथ साइंटिफिक चीज़ों को भी जोड़ा जा रहा है, तो इन्होंने क्या किया, पहला चीज़ प्रिंटिंग प्रेस की शुरुआत का श्रेय पुर्तगालियों को ही भारत में जाता है। प्रिंटिंग प्रेस यानी जो पेपर वगैरह छपता है आज, देखिए ये प्रिंटिंग प्रेस जैसा मशीन है, तो प्रिंटिंग प्रेस का शुरुआत पुर्तगालियों को श्रेय जाता है। और इसकी पहली मशीन लगाई गई थी गोवा में ही पंद्रह सौ छप्पन में, पंद्रह सौ छप्पन में गोवा में पहली प्रिंटिंग प्रेस की मशीन लगाई गई। फसलों में क्या क्या जो है दिया है पुर्तगालियों ने, तो तंबाकू, लाल मिर्च, पपीता, आलू, मक्का, टमाटर, कहवा, अमरूद, अनानास और अल्फांसो आम। अल्फांसो आज आम भी अल्फांसो द अल्बुकर्क के नाम से मशहूर है। तो ये सारी चीज़ों का जो है श्रेय जाता है पुर्तगालियों का। जहाज निर्माण की कला, ईसाई धर्म का प्रसार, ये सब भी पुर्तगालियों को ही जाता है। और पुर्तगालियों ने ही 1510 में पहला चर्च भारत में बनाया। और ये जो चर्च बना था ये गोथिक स्थापत्य कला के द्वारा बना था। मतलब जैसे जो इन आर्किटेक्चरल इंजीनियरिंग होता है आज के समय में, उसमें इन सब कलाओं के बारे में बताया जाता है। जैसे द्रविड़ शैली क्या है, मुगल शैली क्या है, तो उसी की तरह गोपित स्थापित कला इसके द्वारा प्रथम चर्च 1510 में बना और इसके जनक भी माने जाते हैं भारत में कि पुर्तगाली हैं। और सेंट थॉमस, ये जो चर्च बना है 1510 में, ये कहाँ बना है? सेंट थॉमस है और केरल में बना हुआ है, आज भी है। पहला पादरी, जो ईसाई धर्म का पहला फादर जो पादरी बनता है वो फ्रांसिस्को जेवियर बनता है, पुर्तगाली ही है। ये देखिए, ये चर्च का फोटो है, आज भी है स्थित केरल में, ठीक है। इसीलिए केरल में और गोवा में बहुत ज़्यादा जो है पुर्तगाली लोग भी दिखेंगे आपको और ईसाई लोग तो बहुत ज़्यादा ही दिखेंगे। पुर्तगाली फिर क्यों पतन हो गए? सौ साल लगभग साम्राज्य किए, लेकिन उसके बाद अंग्रेज के आते ही, फ्रांस के आते ही पुर्तगाली लगभग हट गए। लेकिन सोचिए, हर जगह से हट गए, गोवा में ये अंतिम अंतिम दम तक रहे और बिजनेस करते रहे। भारत आज़ाद होने के बाद भी उतना ज़्यादा गोवा पे पहले ध्यान नहीं दिया गया। भारत ने सोचा ठीक है बिजनेस कर रहे हैं, इनको तो भगा ही लेंगे कभी। पहले पूरा भारत के जो नेता लोग थे वो लोग पहले भारत को अच्छे से व्यवस्थित कर लिए, फिर सोलह सौ इकसठ में, उन्नीस सौ इकसठ में गोवा को भी आज़ाद करा लिया। तो देखते हैं पुर्तगालियों के पतन के क्या-क्या कारण थे। पहला चीज़ था कि धार्मिक असहिष्णुता, पहला, ठीक है। एक इनटॉलरेंस का मतलब है कि इन लोगों ने पूरी तरह से अपने धर्म को यानी ईसाई धर्म को थोपने के लिए कुछ ना कुछ नीति बनाते रहे। दूसरा है यूरोपियन कंपनी संघर्ष, यानी जब भारत में अन्य लोग भी आ गए, जैसे ब्रिटेन से आ गए, ब्रिटेन से आ गए, फ्रांस से आ गए। तो इन लोगों ने क्या किया, अपने देश के राजाओं से और अपने देश के जो मंत्री उंत्री थे उनसे संबंध कर लिया इस बारे में कि हम बिजनेस करेंगे, साथ में ज़रूरत पड़ेगी तो आप हमें आर्मी दीजिएगा। पुर्तगालियों ने क्या किया, बस बिजनेस कर रहे हैं और इस वजह से शायद संघर्ष में ये लोग, पुर्तगाली लोग इतना ज़्यादा सक्सेस नहीं हो पाए। तीसरा क्या था, कार्टेज, आर्मिडा, काफिला व समुद्री लूट की नीति। इन लोगों ने क्या कहते हैं, जो ब्लू वाटर पॉलिसी था उसमें क्या कर दिया था कि कोई भी आदमी यहाँ से व्यापार करेगा, चूँकि यहाँ पर देखिए वो है अफ्रीका है और यहीं पर एशिया का जो है कुछ है, क्या कहते हैं वो सारे कंट्री हैं, जैसे आज के समय में यूएई है तो अरब देश है। तो यहाँ से कोई व्यापार करने आता था तो ये लोग अपने नाव को लेके खड़े रहते थे, कहते थे चलो हमसे हमें टैक्स दो, एक हम पास बनाएँगे तभी तुम यहाँ जा पाओगे, नहीं पास दोगे तो हम तुम्ही को लूट लेंगे। तो पुर्तगाली जब तक अकेले यहाँ पर नाव बना के और लूटते थे तब तक तो ठीक था, जब सब लोग नाव बनाना सीख गए तो पुर्तगालियों की छुट्टी करने लगे लोग। तो ये लूट की नीति जो थी इसमें ब्लू वाटर पॉलिसी का भी हाथ था, उसके वजह से भी पुर्तगालियों के पतन हुआ है। तीसरा है कि स्वतंत्रता प्राप्ति के समय गोवा जो है, अच्छा ये याद रखिए कि स्वतंत्रता जब हमारे भारत में प्राप्त हुआ तब गोवा में एक गवर्नर था जिसका नाम क्या था, बोस्सा, ठीक है, बोस्सा गवर्नर था। उसके बाद अंतिम गवर्नर जो है पुर्तगाल में है वो पंद्रह सौ अट्ठावन से अठारह उन्नीस सौ छियासी तक है, उसका नाम है मैनुअल एंटोनियो। ये कब की बात कर रहे हैं, गोवा को 1961 में जब आज़ाद कराया गया है उसके इतिहास के बारे में थोड़ा सा पढ़ रहे हैं। और 1961 में जब इसे आज़ाद कराया गया है तो ऑपरेशन विजय चलाया गया है भारत सरकार के द्वारा, ठीक है। और पुर्तगाली बस्ती, गोवा, दमन दीव, इन सबको भारत में 1961 में ही मिलाया गया है ऑपरेशन विजय के द्वारा। इसी में जो समान नागरिक संहिता, पहला ऐसा भारत का राज्य जहाँ पर यूनिफॉर्म सिविल कोड, समान नागरिकता संहिता जो हमारा भारत के संविधान के अनुच्छेद 44 में है कि सभी के लिए समान कानून होना चाहिए, ये पहला भारत का राज्य है जहाँ पर लागू है। ये करेंट अफेयर का क्वेश्चन है। और हाल ही में उत्तराखंड ने इसको लागू करने के लिए रंजना प्रकाश देसाई की एक समिति बनाई है। अब देखिए इतिहास के साथ थोड़ा करेंट अफेयर भी आ गया कि कौन सी समिति का गठन किया गया है उत्तराखंड में अनुच्छेद 44 लागू करने के लिए, तो रंजना प्रकाश देसाई की, ठीक है। तो ये दो बात हो गया। तो अब पूछा जाएगा कि गोवा आज़ाद कब हुआ, तो 19 दिसंबर सन 1961 को गोवा आज़ाद हुआ, इसीलिए गोवा मुक्ति दिवस भी इस दिन मनाया जाता है। अगला इसमें बात है कि डच आए, सेकंड कौन आए, डच आए। पहले तो कौन आ गया भाई, पुर्तगाली आ गए, सेकंड आ रहे हैं डच। अब डच कब आ रहे हैं, लगभग 100 साल बाद। तो देखिए यहाँ पर एक जगह है एम्स्टर्डम, अभी भी आप लोग हैं जानते होंगे, यहाँ पर यूरोप है, ये यूरोप का भाग है, ठीक है। यहाँ पर एक यूराल पर्वत है जो यूरोप को एशिया से अलग करता है, और एक कंट्री जो विश्व का सबसे बड़ा कंट्री है रसिया, जो थोड़ा सा यूरोप में भी फैला है और थोड़ा पूरा मतलब अधिकतम भाग इसका कहाँ है, जो है एशिया में, और मुख्य रूप से रसिया के लोग यूरोपियन भाग में ही रहते हैं। तो एम्स्टर्डम से आते हैं डच, और डच भी घूमते फिरते आते हैं, और आते आते कहाँ पहुँचते हैं? डच आते हैं एक्चुअली पहुँचते हैं पहले कोलंबो श्रीलंका में, फिर सूरत, ठीक है, फिर डच यहाँ से भी पहुँचते हैं और यहाँ पर एक चिनसुरा, ठीक है, जगह पे पहुँचते हैं चिनसुरा, कहाँ पर है? इधर म्यांमार साइड है, ठीक है, म्यांमार और आ, क्या कहते हैं बांग्लादेश साइड। फिर इधर साइड पहुँचते हैं बोत्सवाना, और यहाँ जापान है, जापान के साइड भी पहुँचते हैं। तो ये सारे इंपॉर्टेंट तो हमारे लिए नहीं है क्योंकि हम भारत का इतिहास पढ़ रहे हैं, फिर भी ये समझ लीजिए डच जो हैं वो भारत से ज़्यादा तो इधर उधर व्यापार कर रहे हैं, घूम फिर रहे हैं, लूट मार रहे हैं, व्यापार कर रहे हैं और अपने देश देश ले जा ले जाके दे रहे हैं। तो डच जो हैं एक्चुअली नीदरलैंड के निवासी हैं, हॉलैंड बोलिए या नीदरलैंड बोलिए, ठीक। अक्टूबर 2019 में नीदरलैंड ने हॉलैंड नाम बदल दिया, ठीक है। मतलब अक्टूबर 2019 में नीदरलैंड, ये करंट अफेयर का क्वेश्चन हो गया है कि 2019 में अक्टूबर में नीदरलैंड ने अपना हॉलैंड नाम छोड़ दिया। अब बात करते हैं कि ये डच आए कब, तो पंद्रह सौ छियानवे में कार्नेलिस द हस्तमान, कई जगह हस्तमान लिखा है, कई जगह हाउटमैन, ये भारत आने वाला पहला डच नागरिक था। लेकिन इन ये आए तो, लेकिन 1602 में फैक्ट्री बनाए। कब बनाए? जब ब्रिटिश ने 1600 ईस्वी में पहली जो है एक कंपनी बना ली, कागज में कंपनी बना ली। जैसे हम लोग कहीं ज़मीन लेते हैं तो पहले ज़मीन का रजिस्ट्री हो जाता है, फिर ज़मीन पे जाके कहीं न्यू खुदवाते हैं, कहीं कुछ करते हैं, वो अलग काम होता है। तो डच आए पंद्रह सौ छियानवे में, आने वाला पहला नागरिक कार्नेलिस द हस्तमान, जिसे कार्नेलिस द हाउटमैन भी कहेंगे, और 1602 में इन्होंने डच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना की। डच ईस्ट इंडिया कंपनी जो है इसका मुख्यालय इंडोनेशिया में बनाया, इंडोनेशिया में, और इसके फॉर्मर हेडक्वार्टर जो था वो इंडोनेशिया में कहाँ पर है? बोतविया, बताविया में। भारत में कब आए हैं? तो 1605 में। अब देखिए पंद्रह सौ छियानवे में कार्नेलिस द हार्टमान भारत आया, घूम फिर रहा है। सोलह सौ दो में इसने फैक्ट्री मतलब एक कागजी करवाही के द्वारा बना लिया कि एक कंपनी बन गई। फिर भारत में जो है 1605 में पूरी तरह से आते हैं और मसूलीपट्टनम में अपनी पहली फैक्ट्री बनाते हैं डच। डच के बारे में चार चीज़ें। पहला, पंद्रह सौ छियानवे में पहला व्यक्ति कार्नेलिस द हर्स्टमान आया। 1602 में डच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना होती है और 1605 में पहली फैक्ट्री मसूलीपट्टनम में बनाई जाती है। इसके बाद क्या होता है कि देखिए, सबसे पहले डचों के बारे में हम ये जानेंगे कि महत्व क्यों है। डचों ने क्या किया है कि वस्त्र के व्यापार को बहुत ज़्यादा बढ़ावा दिया है, ठीक। इनके पतन के क्या कारण है? एक बेदरा का युद्ध हुआ था सत्रह सौ उनहत्तर में, जिसे कर्नाटक का युद्ध भी बोलते हैं। इस बेदरा के युद्ध में डचों को अंग्रेज ने बुरी तरह हरा दिया, अंग्रेजों ने। अब हम ये भी बात करेंगे कि अंग्रेज भी कब आए हैं, और अंग्रेजों का नेतृत्व करने वाला है रॉबर्ट क्लाइव, ठीक है, जो पहला ब्रिटिश का गवर्नर भी बनेगा रॉबर्ट क्लाइव। तो बुरी तरह से डच हार गए और यही पतन के कारण है। इसलिए भी कारण था क्योंकि डचों ने भारत से ज़्यादा, यहाँ से ज़्यादा इस क्षेत्र में बहुत ज़्यादा जो है विस्तार किया और इस क्षेत्र में बहुत ज़्यादा बिजनेस को बढ़ाने की कोशिश की। अगर बात करेंगे डच ने भारत के अलावा कहाँ कहाँ बिजनेस अपना किया है, तो श्रीलंका में किया है, इंडोनेशिया में किया है, मलक्का पे किया है और कई जगह पे किया है। भारत से ज़्यादा इन्होंने हर जगह बिजनेस फैलाया है, मेडागास्कर में किया है, यमन में किया है, लेकिन भारत में बहुत ज़्यादा अपना बिजनेस नहीं फैलाया है। औद्योगिक वेतन भोजी, इन लोग ने स्वर्ण सिक्के जिसे पैगोड़ा कहा गया उसका भी श्रेय जाता है डचों को ही। बात करेंगे अब अंग्रेज। अंग्रेज भारत में आए हैं, यहाँ से बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अंग्रेज क्या है, बुद्धिमान है। उन्होंने पहले ही बिजनेस आइडिया बनाकर भारत में प्रवेश किया और महारानी एलिजाबेथ के परमिशन से, महारानी एलिजाबेथ के परमिशन से, इनका शॉर्टकट में नाम लिख दे रहा हूँ, एलिजाबेथ के परमिशन से सन 1600 में एक कंपनी स्थापित की और उसमें बहुत विस्तार से हर चीज़ों को लिखा। जैसे ज़रूरत पड़ने पर आप हमें सैनिक व्यवस्था देंगी, ज़रूर हम आपको टैक्स वगैरह देते रहेंगे, बिजनेस में आपकी भी हिस्सेदारी होगी, तमाम तरह की चीज़ें समझ लीजिए कर दिया इन्होंने। हालांकि इससे फ़ायदा ही हुआ कि बाकी लोग जो बिजनेस कर रहे थे वो अकेले पड़ गए और ब्रिटिश वाले जो थे इनको ज़रूरत पड़ने पर यहाँ से सैनिक व्यवस्था वगैरह भी मिल जाती थी, ठीक है। अभी देखिए भारत आने का कितना लंबा रास्ता है यहाँ से, लेकिन अब क्या हो गया है, इस जगह पर एक स्वेज नहर बन गया है, ठीक है। यहाँ पर एक ज-, भी करंट अफेयर का क्वेश्चन है। करंट अफेयर क्या मतलब पिछले सौ साल का इतिहास का है। स्वेज नहर के कारण भारत से ब्रिटेन वगैरह का रास्ता बहुत सरल हो गया है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा बात हो गई एक्सटर्नल। तो बात कर रहे थे हम अंग्रेज़ों के आगमन की, तो सन 1600 में यहाँ पर अंग्रेज़ों ने क्या किया, महारानी एलिजाबेथ के परमिशन से एक जो है फैक्ट्री बना ली, कंपनी बना ली और उसे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी कही, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी। अब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी सबसे पहले क्या होता है, भारत में 1599 में एक जॉन मिल्डन हाफ भारत आए हैं, जॉन मिल्डन हाफ। और 1600 में भारत और ब्रिटेन में, मतलब इंग्लैंड में बना है लेकिन भारत के लिए बना है ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी, और महारानी एलिजाबेथ के परमिशन से बना है। और इस समय वहाँ पर अकबर का साम्राज्य है, क्योंकि 1526 में जो है वो सिकंदर लोदी को बाबर हरा देता है पानी, पानीपत के प्रथम युद्ध में, और वहाँ से सिकंदर लोदी का साम्राज्य समाप्त हो जाता है और मुग़ल साम्राज्य शुरू हो गया है। मुग़ल साम्राज्य के बारे में मध्यकालीन भारत इतिहास में पढ़ाऊँगा मैं, लेकिन यहाँ समझिए अकबर का साम्राज्य चल रहा है।
और 1600 में आ जाते हैं कौन? अंग्रेज। पहला गवर्नर जो है अंग्रेज का वो थॉमस स्मिथ बनता है, जिसके बारे में बहुत ज़्यादा नहीं लिखा गया है। ये क्या है? ये एक प्राइवेट कंपनी है। प्राइवेट कंपनी का संचालन जो है निदेशक मंडल कर रहे हैं, जिसमें बोर्ड ऑफ डायरेक्टर हैं 24। मतलब ब्रिटेन में 24 बड़े-बड़े बिजनेसमैन मिलके महारानी एलिजाबेथ के परमिशन से यहाँ पर एक प्राइवेट कंपनी चला रहे हैं और इसका शेयर जो है सबके पास है, जितनी प्रॉफिट होगी सब में बांटा जाएगा। और इसमें महारानी एलिजाबेथ ने सन 1600 में 15 वर्षों के लिए व्यापारिक एकाधिकार प्रदान कर दिया है इन 15 बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, सॉरी 24 बोर्ड ऑफ डायरेक्टर सदस्यों को कि आप व्यापार करिए, ब्रिटेन से आपको कोई भी जो है हस्तक्षेप नहीं किया जाएगा। और फिर एक और लोग आते हैं सन 1609 में, राजा जेम्स प्रथम। ये क्या किए हैं, इस एकाधिकार को अनिश्चित काल के लिए कर देते हैं। ठीक है, करते रहो, देखा जाएगा, जब कोई नया राजा आएगा ब्रिटेन में तो हो सकता है हटाए तो अलग बात है, अब बार बार मेरे पास अधिकार के लिए नहीं आओ। तो अब सोचिए, एकाधिकार मिल गया, यानी ब्रिटेन की तरफ से, ब्रिटिश की तरफ से हरी झंडी मिल गई कि आप भारत में अब व्यापार करिए, लूट मूट करिए। भारत में देखिए व्यापार के उद्देश्य से आते हैं। सन 1608 में पूरी तरह से भारत में एकदम फैक्ट्री उक्ट्री बनाने के उद्देश्य से पहुँच जाते हैं और एक बड़ा सा नाव लेके जो है सूरत में आते हैं, जिसका नाम है red dragon. Red dragon Surat में आते हैं। और इन्होंने क्या किया है देखिए, एक कासिम बाज़ार में फैक्ट्री खोला है, सोलह सौ अड़सठ में बम्बई में फैक्ट्री फैक्ट्री खोला है, सूरत में 1613 में खोला है, उड़ीसा में 1633 में, कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना भी किया है और सोलह सौ अंठानवे में वहाँ पर अपना केंद्र खोला है। मसूलीपट्टनम में सोलह ग्यारह में सबसे पहले यहीं पर अंग्रेज़ों ने सबसे पहली फैक्ट्री 1611 में मसूलीपट्टनम में ही खोला है। याद करिए भी मैंने बताया है कि 1611 में मसूलीपट्टनम में पहले भी किसी ने फैक्ट्री खोल रखा है, ठीक है। मद्रास में सेंट फोर्ट सेंट जॉर्ज और इस तरह से कई नाम हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट जो है मैं बता रहा हूँ, 1611 में पहली फैक्ट्री मसूलीपट्टनम में, सूरत में 1613 में, बम्बई में सोलह सौ अड़सठ में, बस ये तीन चार चीज़ें, ठीक है। और एक उड़ीसा में 1633 में हुगली नदी के किनारे, ये तीन चार चीज़ें हैं। अब इन्होंने क्या किया है, पहली चीज़ कि एक तो उत्तर भारत में उस समय मुग़ल का साम्राज्य चरम सीमा पे है, अकबर का शासनकाल चल रहा है और अकबर के साम्राज्य से लेके सन 1707 तक समझिए मुग़ल साम्राज्य का ऐसा वर्चस्व था कि कोई छू भी नहीं सकता था मुग़ल साम्राज्य को। क्यों नहीं छू सकता था? औरंगजेब जैसा स्वयं शासक, कट्टर जो है, अब क्या कहा जाए, मतलब कट्टर शासक कि इसके सामने कोई भी आता था वो ढेरी हो जाता था, मार काट की नीति अपना लेता था।
और उसी समय दक्षिण भारत में भी कुछ शासक लोग चल रहे हैं। उस समय अंग्रेज़ों ने वहाँ पर सराफत दिखाई और तुरंत अंग्रेज़ जाते थे, जिन भी राजा के पास जाते थे वहाँ नतमस्तक हो जाते थे, कहते थे हमें बिजनेस करना है, तो ये लोग परमिशन दे देते थे। तो सबसे पहले जहांगीर का कार्यकाल उस समय चल रहा है, सन 1605 से 1625 तक चलेगा। तो 1605 में जहांगीर का शासनकाल चल रहा है। जब 1608 में अंग्रेज भारत आए हैं तो वहाँ पे जहांगीर का शासनकाल चल रहा है और जहांगीर के दरबार में कैप्टन हॉकिंग्स पहुँचता है। ठीक है, Hawkins pressure cooker, captain Hawkins Jahangir के दरबार में पहुँचता है और ये वहाँ पर जाके उनके तुर्की भाषा में डायलॉग वगैरह बोल रहा है, समझो मतलब इंग्लिश मैन उनके यहाँ जाके चापलूसी इतना करता है कि इन्होंने, जहांगीर ने कैप्टन हॉकिंग्स को मनसब जो है 400 मनसब व इंग्लिश खां की उपाधि दे दी। मनसब क्या होता था उस समय, एक पद होता था कि मतलब हाँ, जैसे कहा जाए आज के बिजनेस में हम तुम्हारे 26 शेयर हिस्सा ले रहे हैं, 20% ले रहे हैं, तो शेयर धारक बोलते थे। वैसे ही 400 का मनसब और इंग्लिश खां की उपाधि दे दी कैप्टन हॉकिंग्स को जहांगीर ने, और एक पद दे दिया समझ लीजिए अपने साम्राज्य में, और कहा ठीक है जाओ फैक्ट्री खोलो। तो इनकी परमिशन से जो है कैप्टन हॉकिंग्स ने परमिशन लिया और 1611-12 में अंग्रेजी कप्तान बेस्ट व मिल्डलैंड ने सर्वपल्ली में पुर्तगालियों को हराया। ये एक बात भी है, ठीक है। और यहीं पर 1613 में सूरत में पहली फैक्ट्री खोली, उत्तर भारत की पहली फैक्ट्री। दक्षिण भारत में तो यहाँ मसूलीपट्टनम में 1611 में खोली रखे हैं। और यहाँ के प्रमुख बनते हैं थॉमस एल्डरबर्थ। यहाँ के जो है थॉमस एल्डरबर्थ प्रथम फैक्ट्री जो है प्रथम चीफ बनते हैं। देखिए जो मसूलीपट्टनम में 1611 में फैक्ट्री खोली गई है वो स्थायी फैक्ट्री नहीं है, क्योंकि वहाँ पहले से बिजनेस चल रहा है। यहाँ पर जो है पहली स्थायी रूप से फैक्ट्री बनती है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो है उस समय ब्रिटेन मुग़ल साम्राज्य का समझ लीजिए बहुत बड़ा वो चल रहा है, और मुग़ल साम्राज्य इतनी पावरफुल है कि उनके परमिशन के द्वारा खोली गई फैक्ट्री में कोई जो है हाथ भी नहीं लगा सकता है, तो इसलिए खोला गया है। अगला बात करेंगे कि सेकंड फिर पहला तो राजदूत आ गया कैप्टन हॉकिंग्स, उसके बाद 1615 में फिर से गए सर टॉमस रो, अंग्रेज के ही एक दरबार में रहने वाले समझ लीजिए वो हैं राजदूत, जो सर टॉमस रो हैं। 1615 में राजा का राजदूत बन के जाते हैं कहाँ पे, जहांगीर के दरबार में। और फिर से इन्होंने मुग़ल साम्राज्य में व्यापार की अनुमति मांगी कि और भी व्यापार करना है, उन्होंने दे दिया ठीक ठीक जाओ। अब देखिए औरंगजेब का शासनकाल है सोलह सौ अट्ठावन से सत्रह सौ सड़सठ। एक्चुअली 1707 में औरंगजेब मर जाएगा, ठीक है, ये सड़सठ गलती से लिख गया है। तो यहाँ पर सोलह सौ इक्यावन में बंगाल में पहली फैक्ट्री हुगली की नदी के किनारे, बंगाल के हुगली में परमिशन मिल जाता है। और इस समय शाह शुजा हैं, इस समय वहाँ पर कौन है, मुगल साम्राज्य में शाह शुजा। तो शाह शुजा ने अनुमति दे दी और साथ में व्यापारिक अनुमति के बदले तीन हज़ार वार्षिक जो है पैसा मांगा। सोलह सौ अड़सठ में अंग्रेज और मुग़ल समझ लीजिए यहाँ से विरोध शुरू हो गया, क्योंकि मुग़ल ने अंग्रेज़ों को इतनी सत्ता में छूट दे दी कि अब आप बिजनेस करिए। बिजनेस करते करते अंग्रेज़ों ने बिजनेस के साथ अपने राजनीतिक विस्तार को भी शुरू किया, तो यहाँ पर कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत मतभेद शुरू हो जाएगा। औरंगजेब ने अंग्रेज़ों से हुगली, मसूलीपट्टनम आदि को छीन लिया, क्योंकि औरंगजेब पावरफुल इंसान, जहाँ पर विरोध शुरू हुआ वहीं पर मसूलीपट्टनम, हुगली वगैरह छीन भी लिया। फिर अंग्रेज गए और माफ़ी मांग लिए कि भैया माफ़ कर दो, हमें बिजनेस करना है। अंग्रेज बड़े शातिर हैं, माफ़ी मांग लिए। फिर से अंग्रेज आराम से व्यापार करने लगे और औरंगजेब अपना काम करने लगे। लेकिन औरंगजेब 1707 में जब मर जाएंगे तब देखिएगा क्या होगा। अब इसमें क्या हुआ, सन सोलह में बंगाल के तीन गांव जिसका नाम है कालीकट, सुतानुटी और गोविंदपुरी, यहाँ की ज़मींदारी मिल जाती है अंग्रेज़ों को। बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आता है कि कालीकट, सुतानुटी और गोविंदपुरी की ज़मींदारी अंग्रेज़ों को कब मिलती है, तो सोलह में। कहाँ पर है तीनों जगह, तो बंगाल में है। और ये किसके द्वारा मिलता है, जॉन चार्नक के द्वारा। और जॉन चार्नक ने क्या कर किया है, कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना की है। आज भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किसने की है, तो जॉन चार्नक ने। और यहाँ तक कलकत्ता नगर का वास्तविक संस्थापक भी जॉन चार्नक को ही बोला जाता है। फिर आता है 1717 का टाइम पीरियड। अब जो है 1707 में औरंगजेब मर गया है, औरंगजेब मर गया। औरंगजेब मरने के बाद फ़र्रुख सियार बनते हैं। फ़र्रुख सियार को इतिहासकार ने कुछ लंपट मूर्ख करके कुछ ऐसा बोला है, एग्जैक्ट याद नहीं आ रहा है, ठीक है। तो फ़र्रुख सियार आते हैं और ये किसी बीमारी से परेशान हैं। उसी समय जॉन सरमन, ये एक डॉक्टर हैमिल्टन को लेके आते हैं। जॉन सरमन मिशन और डॉक्टर हैमिल्टन, ये दो लोग जाते हैं और इनके बीमारी का इलाज करते हैं। अब इलाज करने में इतना खुश हो जाते हैं कि ये शाही फरमान दे देते हैं। क्या दे देते हैं कि तीन हज़ार वार्षिक कर बंगाल में दो, बिजनेस करो, दस हज़ार वार्षिक कर सूरत में दो, बिजनेस करो। बम्बई में कंपनी द्वारा सिक्के गए ढालों को पूर्ण रूप से जो है परमिशन दे दिया गया और मुग़ल राज्य में भी सिक्के चलेंगे अब। तो कुछ ऐसे परमिशन दे दिए ये खुश होके कि वहाँ से अंग्रेज और भी ज़्यादा पावरफुल हो गए।
इसे बोला गया Magna Carta of company. Magna Carta of company मतलब कंपनी का समझ लीजिए यहाँ से एक पीक पॉइंट आ गया। जैसे कोई आपने यूट्यूब पे वीडियो डाला, अचानक से किसी दिन जो है वन मिलियन व्यू आ गया, आप वहाँ से बाउंस कर गए। तो यहाँ पर अचानक से कंपनी जो है इस तरह से चल रही थी कंपनी, और अचानक से पीक पॉइंट पे आ गई। अब कंपनी को इतनी परमिशन मिलते ही इन्होंने क्या किया कि एक स्वर्ण फरमान जो मिला है गोलकुंडा में 500 पैगोड़ा, ठीक है, उन्नीस सौ सोलह सौ बत्तीस, इसके बारे में देखिए अभी आगे बताते हैं। तो कुल मिला के इतने फरमान मिलने के बाद इन लोगों ने अपने बिजनेस को बहुत तेज़ी से बढ़ाया है अंग्रेज़ों ने। उसी समय दक्षिण भारत में क्या हो रहा है देखिए, तो दक्षिण भारत में सन सोलह सौ उनतालीस में फ्रांसीसी डे ने चंद्रगिरी के राजा मद्रास से जो है लिया, ठीक है, परमिशन, और फोर्ट सेंट जॉर्ज इसे दक्षिण भारत में व्यापारिक केंद्र बनाया। 1661 में क्या होता है, पुर्तगाल चूँकि भारत में है और बिजनेस कर रहा है, लेकिन पुर्तगाल कमज़ोर पड़ चुका है। आगे अभी कहानी बताएंगे कि पुर्तगाल ने क्या किया, आलू वगैरह सब खेती वेती किया और बिजनेस कर रहा है आराम से। अंग्रेज आते ही हर जगह जाके फरमान ले लेके बिजनेस कर रहे हैं, तो वहाँ के अपने तो महारानी एलिजाबेथ का समर्थन है ही है, साथ में यहाँ के भी राजाओं का समर्थन ले रहे हैं अंग्रेज। और उस चक्कर में ब्रिटेन के राजकुमारी, सॉरी ब्रिटेन के राजकुमार जो है चार्ल्स प्रथम, ये कहते हैं पुर्तगाल के लोगों से या तो हमारे साथ भाई लड़ाई करो, या तो अपना बिजनेस हमें दो, और या तो थर्ड ऑप्शन है कि चलो शादी करने का मन है शादी करवा दो, दहेज में मिल ही जाएगा सब। तो पुर्तगाल की राजकुमारी है कैथरीन, इनका नाम है कैथरीन ऑफ ब्रेंजेगा, इनका विवाह करवाया जाता है चार्ल्स प्रथम द्वारा और दहेज में मिलता है बम्बई, दहेज में मिलता है बम्बई, ठीक है। तो 1661 में ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है कि ब्रिटेन के राजकुमार चार्ल्स प्रथम व पुर्तगाल की राजकुमारी कैथरीन का विवाह किया जाता है, किसका, तो ब्रिटेन की राजकुमारी कैथरीन का। और इसमें गिफ्ट में मिलता है बम्बई, किसको, ब्रिटेन को मिलता है। ब्रिटेन को क्या, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को। और ये ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी क्या करती है, या चार्ल्स प्रथम क्या करते हैं, इसको ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को 10 पाउंड किराए पे दे देते हैं एज अ फॉर्मेलिटी। कुल मिला के ब्रिटेन के ही लोग को मिला है तो वही आपस में लेन देन कर लेते हैं कि अब लो बैंक, बम्बई तुम्हारा हो गया। अब वो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी क्या करती है, एक लोग हैं गैरोल्ड अंगियार, इनको नियुक्त करती है और बम्बई के डेवलपमेंट का काम इनको दी जाता है। सन सोलह सौ अड़सठ की बात है ये। इकसठ में शादी होती है, गिफ्ट मिलता है बम्बई दहेज, और उस दहेज को सोलह सौ अड़सठ में जो चार्ल्स प्रथम हैं वो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को दे देते हैं। और इसमें एक व्यक्ति हैं गैरोल्ड अंगियार, उन्हें मुंबई का डेवलपमेंट करने का काम मिलता है। पहले मुंबई में छोटे छोटे टापू थे जिनको अब मिला दिया गया है, इसलिए मुंबई, मुंबई को सात टापुओं का नगर भी पहले कहा जाता था। तो इसीलिए मुंबई का वास्तविक संस्थापक माना जाता है गैरोल्ड अंगियार को। जैसा अभी हमने बताया था, जॉन चार्नक कलकत्ता के संस्थापक, मुंबई के संस्थापक गैरोल्ड अंगियार।